ये रिष्टा क्या कहलाता है में अक्षरा और नैतिक की रोमांटिक लव स्टोरी भारतिय टेलिविजन के सबसे लोगप्रे प्रेन कहानियों में से एक है पहली मुलाकाथ अक्षरा और नैतिक की पहली मुलाकात एक शादी में होती हैं, जहां वे एक दूसरे के प्रती आतर्शित होते हैं शादी परिवारों के दबाव में अक्षरा और नैतिक की शादी हो जाती है शादी के बाद शादी के बाद, अक्षरा और नैतिक एक दूसरे को बहतर तरीके से जानने लगते हैं, वे धीरे-धीरे प्यार में पढ़ जाते हैं, लेकिन कई चुनौतियों का सामना भी करते हैं चुनौतिया इन सभी चुनौतियों के बावजूद अक्षरा और नैतिक का प्यार मजबूत होता जाता है। वे एक दूसरे के लिए अपना प्यार और समर्पन दिखाते हैं। एक प्रेनादायक कहानी अक्षरा और नैतिक की प्रेम कहानी एक प्रेम आदायक कहानी है जो सक्षे प्यार की शक्ति को दर्शादी है यह दर्शाता है कि कैसे प्यार सभी बाधाओं को पार कर सकता है अक्षरा और नैतिक के किर्दार अक्षरा अक्षरा एक सरल, दयालू और संसकारी लड़की है, वह अपने परिवार और पती के प्रती समर्वित है नैतिक नैतिक एक इमानदार, जिम्मेदार और प्यार करने वाला पती है, वह हमेशा अपने परिवार की भलाई के लिए चिंतित रहता है ये रिष्टा क्या कहलाता है, में अक्षरा और नैतिक की रोमांटिक लव स्टोरी दर्शकों को पसंद आई, और यह शो कई सालों तक चला, यह कहानी आज भी लोगप्रिय है, और इसे भारतिये टेलिविजन के सबसे प्रतिष्थित प्रेम कहानियों में से एक माना जाता है यहां कुछ लोग प्रियद्रिश दिये गए हैं, जो अक्षरा और नैतिक की रोमांटिक लव स्टोरी को दर्शाते हैं अक्षरा और नैतिक की पहली रिश्टा ये रिश्टा क्या कहलाता है? एक ऐसी कहानी है जो आपको हंसाएगी, रुलाएगी और आपको प्यार पर विश्वास दिलाएगी यह एक ऐसी कहानी है, जो हर उमर के दर्शकों के लिए अपील करती है. ये रिश्टा क्या कहलाता है में नैरा और कार्थिक की रोमांटिक लव स्टोरी भारतिय टेलिविजन के सबसे लोग प्रिय प्रेम कहानियों में से एक है. नैरा और कार्तिक की मुलाकात एक शादी में होती है जहां दोनों एक दूसरे के प्रतितुरंट आकर्शित होते हैं लेकिन उनकी शादी तय हो जाने के बाद नैरा को पता चलता है कि कार्तिक अपनी उर्व प्रेमिका सीरत से प्यार करता है नैरा शादी तोड़ने का फैसला करती है लेकिन कार्थिक उसे मना लेता है और वे शादी कर लेते हैं शादी के बाद नैरा और कार्थिक कई चुनौतियों का सामना करते हैं जिनमें कार्थिक की सीरत के लिए भावनाएं, उनकी परिवारों के बीच मत्भे और नैरा की गर्भावस्थार शामिल है। लेकिन हर चुनौती के साथ उनका प्यार और भी मजबूत होता जाता है। नैरा और कार्थिक की कहानी एक सच्चे प्यार की कहानी है जो सभी बाधाओं को पार कर जाता है यह कहानी दर्शकों को प्रेरित करती है और उन्हें सिखाती है कि सच्चा प्यार हमेशा जीतता है। नेरा और कार्तिक की रोमांटिक लव स्टोरी में कुछ खास पल शामिल है। नेरा की कर्भावस्था नेरा कर्भवती हो जाती है और कार्तिक उसके साथ हर कदम पर मौजूद रहता है। उनकी बेटी आक्षरा का जन्म नेरा और कार्तिक अपनी बेटी आक्षरा के जन्म से खुश है। उनका दूसरा हनीमून नैरा और कार्तिक अपनी बेटी के चन्म के बाद एक दूसरे हनीमून पर जाते हैं नैरा और कार्तिक की रोमांटिक लव स्टोरी दर्शकों को प्यार, हंसी और आसूं से भरपूर एक भावनात्मक यात्रा पर ले जाती है यह कहानी आपको प्रेरित करेगी और आपको सच्चे प्यार की शक्ती पर विश्वास दिलाएगी यहाँ कुछ अतरिक्त विवर्ण दिये गए हैं जो नैरा और कार्तिक की रोमांटिक लव स्टोरी को और अधिक खास बनाते हैं नैरा और कार्तिक के बीच गहरी केमिस्ट्री है जो स्क्रीम पर स्पष्ट रूप से दिखाई देती है उनकी कहानी यथार्थवादी और रिलेटेबल है जो दर्शकों को उनसे जुरने में मदद करती है उनके प्यार में कई उतार चढ़ावाते हैं जो कहानी को रोचक बनाते हैं उनकी कहानी सकारात्मक संदेश देती है जैसे कि सच्चा प्यार सभी बाधाओं को पार कर जाता है जदी आप एक रोमंटिक लव स्टोरी की तलाश में हैं जो आपको प्रेरित करेगी और आपको सच्चे प्यार की शक्ती पर विश्वास दिलाएगी तो ये रिشता क्या कहलाता है निश्चित रूप से देखने लायक है ये रिष्टा क्या कहलाता है में अक्षरा की रोमंटिक लव स्टोरी अक्षरा गोयन का परिवार की लाडली बेटी एक सरल और सौमे लड़की है नैतिक सिंधानिया परिवार का बेटा एक दयालू और जिम्मेदार युवक है दोनों की मुलाकात एक शादी में होती है और धीरे धीरे दोस्ती प्यार में बदल जाती है प्यार की शुरुआ नैतिक अक्षरा की मधुर आवास और दयालू स्वभाव से मोहित हो जाता है अक्षरा नैतिक की इमानदारी और परवाह करने वाले स्वभाव की सराहना करती है दोनों एक दूसरे की कंपणी में खुशी ढूंडते हैं और धीरे धीरे एक दूसरे के लिए प्यार का एहसास करते है परीक्षाओं का सामना उनके प्यार को कई परीक्षाओं का सामना करना पड़ता है जैसे कि परिवारों के बीच मतभेद, समाज के रितिरिवाज और गलत फमिया नैतिक की पूर्व प्रेमिका नंदिनी उनके रिष्टे में बाधा बन कराती है अक्षरा को अपनी भावनाओं को स्वीकार करने और अपने परिवार को मनाने में मुश्किल होती है प्यार की जीत फर चुनोती के बावजूद अक्षरा और नैतिक अपने प्यार के लिए लड़ते हैं वे एक दूसरे के प्रती समर्पित रहते हैं और धीरे धीरे अपने परिवारों का विश्वास जीतते हैं अंत में वे सभी बाधाओं को पार करते हैं और शादी कर लेते हैं अक्षरा और नैतिक की प्रेम कहानी एक प्रेम आदायक कहानी है जो सच्चे प्यार की शक्ती को दर्शाती है यह दर्शाता है कि कैसे प्यार सभी बाधाओं को पार कर सकता है और अंत में जीत हासिल कर सकता है यह रिष्टा क्या कहलाता है में अक्षरा की रोमांटिक लव स्टोरी सिर्फ एक प्रेम कहानी नहीं है बलकि यह परिवार दोस्ती और विश्वास के महत्व को भी दर्शाती है यह रिष्टा क्या कहलाता है अभिरा रोमांटिक लव स्टोरी कहानी अक्षरा और अभिमन्यू की मुलाकाथ एक शादी में होती है और तुरंट एक दूसरे के प्रती आकर्शित हो जाते हैं हालां कि उनके परिवारों के बीच दुश्मनी उन्हें अलग रखती है अर्मान अक्षरा की जिंदगी में प्रवेश करता है और उससे शादी कर लिता है शादी के बाद अक्षरा को पता चलता है कि अर्मान वह नहीं है जो उसने सोचा था अभिमन्यू अक्षरा की मदद करने और उसे अर्मान से बचाने की कोशिश करता है धीरे धीरे अक्षरा और अभिमन्यू अपने प्यार का एहसास करते हैं कहानी में कई उतार चढ़ाव आते हैं लेकिन अंत्ह अक्षरा और अभिमन्यू अपने परिवारों को मना लेते हैं और शादी कर लेते हैं। अभिरा की प्रेम कहानी साहस्त, बलिदान और सच्चे प्यार की प्रेनादायक कहानी है। यहां कुछ प्रमुख बिंदु दिये गए हैं, जो अभिरा की प्रेम कहानी को इतनी खास बनाते हैं। उनका प्यार मजबूत बाधाओं का सामना करता है, अक्षरा और अभिमन्यू को अपने परिबारों, समाज और यहां तक की अपनी किस्मत से भी लड़ना परता है। वे एक दूसरे के लिए बलिदान करते हैं, अक्षरा और अभिमन्यू हमेशा एक दूसरे की भलाई के लिए अपनी खुशी का त्याग करने को तयार रहते हैं। उनका प्यार समय की कसोटी पर खरा उतरता है, अक्षरा और अभिमन्यू कई सालों तक अलग रहते हैं, लेकिन उनका प्यार कभी कमजोर नहीं हुटा, वे एक दूसरे को प्रेरित करते हैं, अक्षरा और अभिमन्यू एक दूसरे को अपने सपनों को पूरा करने में मदद कर उनका प्यार सकाराक मुत्ता और आशा का Grade है अक्षरा और अभिमन्यों की कहानी हमें सिखाती है कि सचा प्यार किसी भी बादा को पार कर सकता है अभिया की प्रेन कहानी भारतिय कलिविजन के सबसे लोग प्रेंग प्रे standard कहानीों में से एक है यह एक ऐसी कहानी है जो दर्शकों को बार-बार देखने और प्यार करने के लिए प्रेरित करती है